पूरा कर पाएंगे देखिया हमारी इस खास रिपोर्ट में है पहली बार IPS अधिकारियों को ये fitness challenge दे दिया है और इसको पूरा करने को कहा भी है पर क्या आराम तलब IPS चैलेंज को पूरा कर पाएंगे इस पर suspense बरकरार है जरा एक नज़र डाल लेते हैं बेडॉल IPS अधिकारियों पर जिनके उपर जिले की कमार है राजधानी के SP ग्रामीर गारो ग्रोर बेडॉल है राजधानी के शित्रा दिकारी गोमती नगर चकरेश मिश्रा बेडॉल है बांदा की SP शलिनी बेडॉल है शित्रा दिकारी हर्दोई अर्विंद कुमार बेडॉल है ऐसे अन्फिट पुलिस अफसर को डीजीपी साहब कैसे शिवसाइज मिलाएंगे ये खुद डीजीपी और तोंदू पुलिस अफसरों की सिर्दर्द है चैलेंज ले लिया है तो उसे पूरा करना ही है क्योंकि ये फर्मान किसी और का नहीं बलकि उनके प्रमुक के तरब से जारी किया गया है देखिए ये हमारे एक फिटनेस चैलेंज है जो मानिय प्रधान मंत्री जी ने किया है और हमने सारे पुलिस कर्मियों को जो 40 वर्ष से उपर के हैं उनको आवाहन किया है उनको अपील किया है कि इस फिटनेस चैलेंज को स्विकार है और अपनी शारीरिक शमता और प्रोफेशनल शमता ये दोनों को दिखाएं हमने ये निर्देशित किया है कि उत्रप्रदेश के हर एक जन्पद में साढ़े पांच से साढ़े छे फुट पेट्रॉलिंग होगी और उस फुट पेट्रॉलिंग में पूरे अधिकारी शामिल होगे चाहे वो डीजी पी होँ, अडीशनल डीजी होँ, डीजी के नीचे आईजी होँ सभी को हमने किया है तो इस प्रकार का एक मेसेज है जो यूनिफॉर्म मेसेज है फुट पेट्रॉलिंग के साथ साथ फिट्नेस, ये हमारा मेसेज है अब देखना है कि प्रदेश पुलिस अपने अनफिट और बेडॉल पुलिस वालों से चलेगी या फिर फिट्नेस पर बिशेज ध्यान देने वाले अपसरों से क्योंकि जब पुलिस फिट रहेगी तो सूबे की काड़ों ब्योस्ता भी चुस्त और दुरुस्त रहेगी उत्रप्यदेश अब गोल मटोल और बेडॉल अधिकारियों से नहीं बलकि फिट और तेज तर्रार अधिकारियों से चलेगा इस बात का कहना किसी और का नहीं बलकि उत्रप्यदेश के डीजी पी ओम प्रकास सिंग ने एक दम इसपस्ट कर दिया है कि अधिकारी अपने आपको फिट रखें या फिर बाहर का रास्ता रखें इन सारी चीजों को इस बात से देखा जा रहा है जिस तरह से डीजी पी ओम प्रकास सिंग ने प्रधान मंतरी का फिटनेस चैलेंज एकसेप्ट करते हुए पांच किलिमीटर चल कर इस बात को बता दिया कि वो कितने फिट हैं और उसी तरह से तमाम अन्य दिकारियों को भी रहना होगा नहीं तो उन्हें दिखा दिया जाएगा बाहर का रास्ता कमरा में आशीश के साथ अभी शेक मिश्रा भार समचार लखना हो